कैसे हो आप सब? डियर फ्रेंड्स, आज मैं art and culture of India इस पर आपके लिए Top Mcqs लाया हूँ। ये इस सीरीज़ का आज का पहला वीडियो होगा। Dear friends, as you know, जो ये Art and Culture है इस पर एग्जामिनेशन में डेफिनेटली एक या दो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को एंड तक वॉच कर लेना, क्योंकि इससे आपको थोड़ा बहुत पता चल जाएगा कि एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं और साथ में आपका रिवीजन भी होगा। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और साथ में इस वीडियो को लाइक और साथ में शेयर भी कर लेना। तो फ्रेंड्स, चलो हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, Pushkar fair is held in which among the following Indian cities. Pushkar fair ये एक मेला होता है, आपको यहाँ से बताना है कि पुष्कर फेयर इंडिया की किस सिटी में मनाया जाता है। जोधपुर, अजमेर, जयपुर, उदयपुर। तो फ्रेंड्स, पहले आपको पुष्कर फेयर, फेयर जो है इसके बारे में पता होनी चाहिए, ये कहाँ पे मनाया जाता है। ये राजस्थान के एक शहर में मनाया जाता है। जो ये यहाँ पे फोर सिटीज़ है, ये सारी सिटीज़ कहाँ पे है? राजस्थान में है। तो पार्ट नंबर ए था जोधपुर, बी था अजमेर, सी था जयपुर, डी था उदयपुर। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर वन जो है इसका आंसर आएगा पार्ट नंबर बी, अजमेर। जो ये पुष्कर फेयर है ये किस सिटी में मनाया जाता है? ये राजस्थान की सिटी है अजमेर, यहाँ पे इसको मनाया जाता है। ठीक है, पुष्कर फेयर के रिगार्डिंग आपको क्या चीज़ याद रखना है, जो ये पुष्कर फेयर है ये एक एनुअल फेयर है, इसको हम पुष्कर कैमल फेयर भी बोलते हैं। ठीक है, इसमें क्या होता है? इसमें होता है trading feat of cattle, horses and camels. ठीक है, ये सात दिनों तक मनाया जाता है और इसमें जो कार्तिका पूर्णिमा है अकॉर्डिंग टू हिंदू कैलेंडर उसी का मार्क होता है। Question number two, which among the following is called the store house of world art collection. आपको यहां से बताना है कि किसको store house of world art collection बोलते हैं। National Archives of India, National Museum, National Modern Art Gallery, Salar Jung Museum. तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर टू जो है इसका आंसर आएगा पार्ट नंबर डी। जो सलार जंग म्यूजियम है इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं store house of world art collection. जो ये सलार जंग म्यूजियम है ये कहाँ पे है? ये तेलंगाना हैदराबाद में है। ठीक है, यहाँ पे क्या पाया जाता है? जो वर्ल्ड की आर्ट गैलरीज वगैरह है वो सारे यहाँ पर मौजूद है, इसलिए इसको कहा जाता है store house of world art collection. Question number three, who among the following introduced the famous Persian festival of Nowruz. आपको यहाँ से बताना है कि किसने इंट्रोड्यूस किया था Persian festival of Nowruz. Alauddin Khilji, Iltutmish, Firoz Tughlaq, Balban. तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर आएगा part number D, Balban. Balban ने क्या इंट्रोड्यूस किया था? ये नवरोज़ फेस्टिवल है, ये एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है, पर्शियन फेस्टिवल है ये। ठीक है, इसको किसने इंट्रोड्यूस किया था? इसको बलबन ने इंट्रोड्यूस किया था। ठीक है, Question number four, which among the following is known as the earliest example of Panchayatana style of temple? किसको कहा जाता है earliest example of Panchayatana style of temple? Dashavatara temple at Deogarh, temple at Pathari, Sadguruneshwara temple at Bhubaneswar, Lakshmana temple at Sirpur. तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फोर जो है इसका आंसर आएगा पार्ट नंबर ए। ठीक है, दशवता टेम्पल एट देवगरा, इस ये क्या है? ये है earliest example of पंच पंचतयाना स्टाइल ऑफ टेम्पल। ठीक है, देखो ये जो दशवता टेम्पल और इसको विष्णु टेम्पल भी बोलते हैं और इसको गुप्ता टेम्पल भी बोलते हैं। ये कहाँ पे है? ये देवगरा में है। इसको गुप्ता पीरियड के दौरान बनाया गया था। Question number five, which of the following is not present in the UNESCO list of intangible cultural heritage of India? आपको यहाँ से बताना है कि कौन प्रेजेंट नहीं है किसमें, UNESCO list of intangible cultural heritage of India. Kalbelia, yoga, Mach, Ramlila. तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर आएगा पार्ट नंबर सी, माच। ठीक है, माच ये क्या है? It is not in the UNESCO list of intangible cultural heritage of India. जो ये माच है ये क्या है? ये है folk theatre from Malwa region. Malwa region ये कहाँ पे है? ये मध्य प्रदेश में है। Question number six, which among the following build built by Shahjahan at Agra is similar in pattern of the Saint Basil's Cathedral in Moscow? आपको यहाँ से बताना है शाहजहां ने आगरा में एक बिल्डिंग बनाई थी, उसका पैटर्न किससे मिलता जुलता है? Saint Basil's Cathedral in Moscow. आपको उस बिल्डिंग का नाम बताना है। Taj Mahal, Agra fort, Pearl mosque, Shahjahani Mahal. तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर आएगा part number C, Pearl mosque. Pearl mosque इसका दूसरा नाम क्या है? मोती मस्जिद भी इसको बोलते हैं। ठीक है, which among the following temples of India is known as black pagoda? India के किस टेम्पल को ब्लैक पगोडा भी बोलते हैं? Sun temple Konark, Brihadeeswara temple Tanjore, Lord Jagannath temple Puri, Meenakshi temple Madurai. तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सेवन जो है इसका आंसर आएगा part number A, sun temple Konark. इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं ब्लैक पगोडा। ठीक है, जो ये सन टेम्पल है ये क्या, ये थर्टीन्थ सेंचुरी का टेम्पल है। ये कहाँ पे है सन टेम्पल? ये उड़ीसा में है। ठीक है, इसको ब्लैक पगोडा भी बोलते हैं। इसके रिगार्डिंग आपको एक और चीज़ याद रखनी है, ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। ठीक है, ये कंसिडर किया जाता है architectural marvel for which Odisha is best known for the world wide.
Question number eight, the festival Baisakhi और Vaisakhi is commemorates which among the following important events of Sikh history. आपको बताना है जो बैसाखी है ये आ, आ, किस important event of his Sikh history के रिगार्डिंग है। Establishment of Akal Takht, establishment of Khalsa Panth, establishment of Guru Granth Sahib as permanent Guru of Sikhs, foundation of Harmandir Sahib Golden Temple in Amritsar. तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर एट जो है इसका आंसर आएगा पार्ट नंबर बी। ठीक है, जो बैसाखी है ये क्या मार्क करता है, it marks the establishment of Khalsa Panth. ठीक है, ये खालसा पंथ के रिगार्डिंग आपको कुछ चीज़ें याद रखनी है। देखो जो ये खालसा, खालसा का मीनिंग क्या है, सोरेन आर फ्री। ठीक है, इसी दिन क्या हुआ था 1699 को जब टेंथ गुरु गुरु गोबिंद सिंह एस्टेब्लिश, उसने क्या किया था, establish Khalsa Panth. Question number nine, in field of music which among the following state governments give Tana Riri award every year. Music के फील्ड में कौन सी स्टेट गवर्नमेंट कौन सा अवार्ड देती है ताना रीरी अवार्ड हर एक साल? राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर आएगा पार्ट नंबर सी। ठीक है, गुजरात में क्या दिया जाता है तानाराई अवार्ड एवरी ईयर, किस फील्ड में, म्यूजिक फील्ड में। ठीक है, ये ताना रीरी, इसके रिगार्डिंग आपको याद रखना है, ये ताना रीरी क्या है, ये टू मुगल सिस्टर्स थे, एक का नाम था ताना और दूसरा का नाम क्या था, रीरी। इन्होंने अपनी जानें निछावर की थी किसके लिए, for maintaining a tradition of singing only before village deity. ठीक है, they were forced to sing in the court of emperor. जो ये दो बहनें थी ताना और रीरी, इनको फोर्स किया जाता था सिंग करने के लिए कहाँ पे, अकबर के कोर्ट में। फिर उन्होंने क्या किया था, सुसाइड किया था, उन्होंने एक वेल में अपनी जान दे दी थी। ठीक है, इसीलिए गुजरात गवर्नमेंट क्या देता है, ताना रीरी अवार्ड इनके ऑनर में ये देता है। Consider the following festivals festivals with states in which they are celebrated. यहाँ पे कुछ फेस्टिवल्स है और स्टेट्स है, आपको इनके करेक्ट मैच देखने हैं। ठीक है, पहला है Yaoshang Manipur, Hornbill Nagaland, Saga Dawa Sikkim. Which among the following are correctly related. आपको यहाँ से करेक्ट ऑप्शन चूज करने हैं। ए पार्ट है थ्री ओनली, बी पार्ट है one and two only, C part है one two and three, D part है नन। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर आएगा पार्ट नंबर सी, ये तीनों ठीक है। ठीक है, जो ये योशांग है ये कहाँ पे मनाया जाता है, ये नागालैंड में मनाया जाता है। हॉर्नबिल ये कहाँ पे मनाया जाता है, नागालैंड में। योशांग मणिपुर में मनाया जाता है, हॉर्नबिल नागालैंड में मनाया जाता है, और सागा देवा ये कहाँ पे मनाया जाता है, ये सिक्किम में मनाया जाता है।
Question number 11, consider the following folk dances with states to which they are associated. यहाँ पे कुछ फोक डांसेस है और स्टेट्स है, आपको इनके करेक्ट मैच देखने हैं, ठीक है। सिद्धि धमाल हिमाचल प्रदेश, बांड पत्थर जम्मू एंड कश्मीर, गोतीपुआ उड़ीसा। आपको यहाँ से करेक्ट मैच देखने हैं। पार्ट नंबर ए है ओनली 1 एंड 2, बी पार्ट है ओनली 2 एंड 3, सी पार्ट है ओनली 1 एंड 3, डी पार्ट है 1 2 एंड 3। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 11 का आंसर आएगा पार्ट नंबर बी, सिर्फ 2 एंड 3 ये करेक्ट है, ठीक है। बांड पत्थर ये किसका फोक डांस है? ये जम्मू कश्मीर का फोक डांस है। और गोतीपी ये किसका फोक डांस है? ये उड़ीसा का फोक डांस है। जो ये सिद्धि धमाल है ये हिमाचल प्रदेश का नहीं है, बल्कि ये किसका है? ये गुजरात का है, ठीक है। सिद्धि धमाल ये आपको याद रखना है, ये किसका फोक डांस है? ये गुजरात का फोक डांस है। Question number 12, Onam is the cultural festival of which Indian state UT? Onam एक कल्चरल फेस्टिवल है, आपको बताना है ये किस इंडियन स्टेट या यूटी का फेस्टिवल है। आसाम, केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर आएगा पार्ट नंबर बी। जो ओनम है ये किस स्टेट का कल्चरल फेस्टिवल है? ये केरला का स्टेट फेस्टिवल है, ठीक है। ओनम के रिगार्डिंग आपको क्या याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है, कहाँ पे ये सेलिब्रेट किया जाता है? केरला में, ठीक है। इसको और क्या बोलते हैं? थिरुवनम, ठीक है। और ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? At the beginning of the month Chingam of Malayalam calendar. जो मलयालम कैलेंडर में एक मंथ है चिंगम, उसी के बिगिनिंग में ये सेलिब्रेट किया जाता है। Question number 13, the Garba folk dance that is seen in the news recently is associated with which state? Garba folk dance आपको बताना है ये किस स्टेट के साथ एसोसिएटेड है? उड़ीसा, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, गुजरात। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 13 जो है इसका आंसर आएगा part number D, Gujarat. Gabra, G for Gabra, G for Gujarat, तो ये याद रखने में आसानी हो जाएगी, ठीक है। ये किसका फोक डांस है? गबरा, ये गुजरात का फोक डांस है, ठीक है। गबरा ये क्या है? ये है फोक डांस ऑफ गुजरात। ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? It is performed during the 9 day celebration. ये 9 डेज के लिए सेलिब्रेट किया जाता है जब नवरात्रि फेस्टिवल आता है। किसकी वर्शिप की जाती है? गॉडेस शक्ति या गॉडेस दुर्गा की। Question number 14, the Kati Bihu festival is celebrated in which Indian state UT? Kati Bihu festival ये किस इंडियन स्टेट में मनाया जाता है? उड़ीसा, आसाम, वेस्ट बंगाल, कर्नाटका।
तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 14 जो है इसका आंसर आएगा पार्ट नंबर बी। जो काती बिहू है ये किस स्टेट में मनाया जाता है? ये आसाम में मनाया जाता है। काती बिहू के रिगार्डिंग आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है, ठीक है। ये कहाँ पे मनाया जाता है? आसाम में मनाया जाता है, ठीक है। ये एक एग्रीकल्चरल फेस्टिवल है। आपको ये भी पूछा जा सकता है कि कौन सा एग्रीकल्चरल फेस्टिवल आसाम में मनाया जाता है, तो क्या आंसर आएगा इसका? काटी बिहू, ठीक है। ये कब मनाया जाता है? ये अक्टूबर में मनाया जाता है, ठीक है। इस फेस्टिवल में क्या करते हैं, जो लोग होते हैं वो अपने घरों को और जो एग्रीकल्चरल फील्ड्स है वहाँ पे दिया जलाते हैं, ठीक है, और कल्चरल डांसेस भी ऑर्गेनाइज करते हैं। Question number 15, life in miniature project that was seen in news recently is a collaboration between National Museum Delhi and which company? Life in miniature ये प्रोजेक्ट एक है, ये रिसेंटली न्यूज़ में आया था। ये नेशनल म्यूजियम दिल्ली और किस कंपनी के साथ कोलैबोरेट है? ये National Museum of Delhi, Microsoft, Google, Facebook, Amazon. तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर आएगा पार्ट नंबर बी। किसके साथ नेशनल म्यूजियम ऑफ दिल्ली ने इसके रिगार्डिंग कोलैबोरेट किया है? गूगल के साथ। Question number 16, which state assembly passed a resolution to include Sarna as a separate religion in census 2021? जो सेंसस 2021 थी वो फिलहाल पोस्टपोन हुई है, तो आपको ये बताना है कि किस स्टेट असेंबली ने रेजोल्यूशन पास की है, क्या रेजोल्यूशन पास की है कि सरना इसको एक सेपरेट रिलीजन दिया जाए इन सेंसस 2021। बिहार, झारखंड, आसाम, वेस्ट बंगाल। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 16 जो है इसका आंसर आएगा part number B, Jharkhand. Friends अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर लेना। Question number 17, what is the name of festival celebrated across Bihar, Jharkhand and Uttar Pradesh in November dedicated to sun, uh, sun god? आपको उस फेस्टिवल का नाम बताना है जो कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है, बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश में। अ, ये फेस्टिवल किस गॉड को डेडिकेट है? सन गॉड को, ठीक है। छठ, दशहरा, करवा चौथ, करवा चौथ, कार्तिक दीप। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 17 जो है इसका आंसर आएगा पार्ट नंबर ए, छठ, ठीक है। इसके रिगार्डिंग आपको और नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। ये जो छठ है ये एक 4 डे लॉन्ग फेस्टिवल है। ये किसको डेडिकेट है? सन गॉड को, ठीक है। ये कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश। कब? नवंबर में, ठीक है। पूरे मुल्क से जो, पूरे मुल्क से लोग यहाँ पे आ जाते हैं और वो क्या करते हैं, वो फास्ट रखते हैं और प्रेयर्स किसके लिए करते हैं, जो सन गॉड है उससे दुआएं मांगते हैं, ठीक है, और फिर रिवर में डिप देते हैं, ठीक है। ये एक बिगेस्ट फेस्टिवल है इन स्टेट्स का।
Eighteen, Indian International Cherry Blossom Festival is usually celebrated in which state? Indian International Cherry Blossom Festival ये किस स्टेट में मनाया जाता है? अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, मेघालय, हिमाचल प्रदेश। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 18 जो है इसका आंसर आएगा part number C, Indian International Cherry Blossom. ये कहाँ पे मनाया जाता है? ये मेघालय में मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रख लेना है। Question number 19, Thaipusam is a religious festival celebrated in which Indian state? Thaipusam ये एक रिलीजियस फेस्टिवल है, ये इंडिया के किस स्टेट में मनाया जाता है? आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, उड़ीसा, कर्नाटका। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर आएगा पार्ट नंबर बी, थाईपुसम। ये कहाँ पे मनाया जाता है? ये तमिलनाडु में मनाया जाता है, ठीक है। ये किसके लिए डेडिकेटेड है? तमिल गॉड लॉर्ड मुर्गा के लिए। Question number 20, Kangra painting which was recently in news is associated with which state? Kangra painting ये रिसेंटली न्यूज में थी, आपको बताना है कि ये किस स्टेट के साथ एसोसिएट है। जम्मू एंड कश्मीर, उत्तराखंड, कर्नाटका, हिमाचल प्रदेश। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर आएगा पार्ट नंबर डी। जो कांगड़ा पेंटिंग है ये किसके साथ एसोसिएट, ये किस स्टेट के साथ एसोसिएट है? हिमाचल प्रदेश के साथ। तो फ्रेंड्स आपके लिए मैं क्वेश्चन छोड़ रहा हूं, आपको ये बताना है कि हिमाचल प्रदेश की कैपिटल कौन है और हिमाचल प्रदेश का प्रेजेंट गवर्नर कौन है। आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर इसका आंसर बता देना। तो फ्रेंड्स ये था आज का video regarding top MCQs on art and culture of India. ये इस सीरीज़ का पहला पार्ट है। आई होप आप इस सीरीज़ को लाइक, लाइक करोगे और अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, बिकॉज इस चैनल पर आपको हर एक टॉपिक के बहुत सारे mcqs मिलेंगे। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।